हेलो हैं विल्कुम फ्रेंट्स तु माइ चानल लेंट तु सक्सीड आज जब सीखेंगे हाउ तु काल्कुलेट मुट फिनर्शा दिस टी सेक्षिन यहां पर मुझे टी सेक्षिन दिया है जिसका यह डिसंसे 20 यह 80 यह 20 और यह 60 मुझे निकालना इसका मुट फिनर्शिया तो अब इसका मुझे निकालना पड़ेगा अगर सबसे पहले इस पूरे फेगर का तो मुझे सबसे पहले इस पूरे फेगर सीजी कहां पर है इन य-axis तो उसके लिए हम सबसे पहले इस टी को दो रेक्रांगल में डिवाइट करेंगे यह आपका पहला रेक्रांगल होगा वन और ही होगा दूसर अट्रेंगल तो इसे हम निकालेंगे वाइबार और वाइबार का आपके उस फॉर्मला होता है वाइबार इस इगल तो एवन वाइवन प्लस एटू वाइटू अपान एवन प्लस एटू जहां पर एवन यानि कि एरिया ओफ फिगर वन एटू इस प्लस उसके नीचे का पुरा इसन्स यानि कि यहां से यहां तक जो एटी डिसंस है उसमें प्लस यह 10 क्योंकि ओरिजन से यह टोटल इसन्स कितने पर है यह 80 प्लस इसका हाफ जो कि 10 मतलब यह होजागा टोटल इकोल टू 90 तो यहां पर आपको फाम्मला में आ जाएगा कि एवन एडिया फ़न कितना है एडिया फ़न इस 80 इंटू 20 इंटू वाइटी इंटू 20 इंटू वाइटू कितना है वाइटू आया था 90 इंटू 90 अपान एवन प्लस एटू एवन इस 80 इंटू 20 और एटू इस 60 इंटू 20 तो यहां से आपको इसे काल्किल करोगे तो आपको आजाएगा वाइबार का आल्यू जो क्याता है 61.42 mm यानि कि इसका मेनिंग क्या है इसका मेनिं आपका यहां पर y-bar is equal to 61.42 mm अब आपको निकालना है ixx इस पूरे फिगर का तो ixx का फामला होता है ixx will be equal to ixx of this figure plus ixx of this figure that is ixx of 1 plus ixx of 2 तो हम पहले निकाल लेंगे ixx 1, ixx 1 कितना होगा अब हम इस figure का मतलब पहले ले figure का निकाल लेंगे ixx जो कि होगा 1 by 12 into जो distance xx1 access ने cut किया है उसका cube तो यह xx1 access ने कौंता distance cut किया है 80 तो 80 का cube into remaining distance कितना है into remaining distance is 20 plus a h square a यानि की इस पूरे figure का area जो कि है 80 into 20 इसका area हो क्या 80 into 20 into h square h होता है आपका क्या h होता है कि इस पूरे figure का cg कहां पर है और इस xx जो पहला one figure है उसका cg कहां पर है उन दोने के बीच का distance यह होता है आपका h total figure का cg आपका y bar पे था और figure 1 का cg आपका y1 पे है यह आपका y1 है तो h का value क्या हो जाएगा h का value will be y bar minus y1 का square ठीक है तो y bar कितना था? y bar था आपका 61.42 minus y1 कितना था? 40 यह जो formula है यह आया है आपको parallaxes theorem से तो parallaxes theorem मैंने पिछले वीडियो में explain किया है तो उससे वर समझना था आप पिछला वीडियो जरूर दिखिए फिर उसके बाद हम इससे calculate को तो आपको मिल जाएगा इसका answer यह जो आप निकालोगे ixx of 2 याने कि अब figure 2 का i access का आपको निकालना है अब figure 2 का i access वही पार्लaxes theorem से 1 by 12 bd cube into a h square sorry plus a h square तो 1 by 12 into xx2 axis से जो distance cut हुआ है यह xx2 axis हमने draw की है इससे distance cut हुआ है 20 का तो 20 का cube into remaining distance is 60 remaining distance is 60 plus a h square a याने की area of this figure area of this figure is कितना यह 60 into 20 और h होता है h क्या होता है h आपका होता है कि इस पूरे figure का cg कहां पर है और जो figure आपने consider रखिया है उसका cg कहां पर है उन दोने के बीच का distance तो यहां पर इस पूरे figure का cg था 61 और आपके xx2 का cg था यहां पर तो इन दोने के बीच का distance आपका होगा h for xx2 और यह था h for xx1 ठीक है तो यह h कितना होगा यहां पर यह हो जाएगा y bar minus y2 का square y bar कितना है 61.42 minus y2 कितना है y2 आपने यहां पर निकाला था it is 90 90 का square अब यह आप पर आपने चोटा digit पहले बाद में लिखा है तो उसका square होके वह minus sign हट जाएगा तो उससे कुछ हमें कालकुलेकर नहीं पड़ेगा तो इससे आप calculate कर लोके तो आपको मिल जाएगा दोनों का ix1 और ix2 और hence आपका total ix will be ixx of 1 plus ixx of 2 तो इस तरह से आप निकाल लेते ह हो moment of inertia of T section तो दोस्तों अगर आपको मेरा पढ़ाया समझना है तो मेरे वीडियो को like कीजे अपने दोस्तों चेर कीजे और साथ जाथ मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कीजे थैंक्यू